हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya mishra में। तो प्लीज़ अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करिएगा। चलिए देख लेते हैं आज की हमारी वीडियो। तो ये देखिए गाइस, आज हम लेकर के आए हैं तीन प्रकार के नाश्ते। तो चलिए देख लेते हैं हमारे चैनल Chhaya mishra ki Rasoi में अपने ये तीन नाश्ते क्या-क्या लेकर आए। तो देखिए बीन्स ले लिया हमने, फूल गोभी ले लिया है और ले लिया है धनिया हरा। ये देखिए इस तरह से हरी मिर्च ले ली है, टमाटर ले लिया है। तो ये सारी चीज़ों को हम कट कर लेंगे और बढ़िया सा कट करने के बाद ये देखिए इसमें डाल देंगे धनिया पाउडर, काली मिर्ची पाउडर और हींग, चिल्ली फ्लेक्स और ये देखिए चाट मसाला, मगरेल सीड्स यानी कलौंजी और नमक टेस्ट के अनुसार। अब इसे हम हल्दी डाल देंगे, थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। ये जो नाश्ता बन रहा है वो बिल्कुल ऑयल फ्री नाश्ता है, आप इसी तरह से बना करके खा सकती हैं इसको। तो देखिए मिक्स कर दिया है। मिक्स करने के बाद पाँच मिनट रख देंगे जिससे इसका सारा पानी निकल जाएगा। इस तरह से आप ले लेंगे आटा, या फिर आप बेसन भी ले सकते हैं आटे की जगह, मगर हम आटा ले रहे हैं तो थोड़ा सा आटा देखिए डाला हमने, हाफ बाउल डाल दिया और मिक्स कर लेंगे, क्योंकि इसमें आटे की ज़्यादा मात्रा नहीं रखनी है, बस थोड़ी सी मात्रा रखनी है जिससे कि हमारे जो हमारी जो वेजिटेबल्स हैं उसमें बाइंडिंग आ जाए, बस इतना ही रखना है। तो देखिए बाइंडिंग, बाइंडिंग आ गई है अच्छे से, ये देखिए तो फुल बाउल आटा लग गया है इसमें। तो ये बहुत हेल्दी है। अब स्टीम के लिए देखिए हमने रख दिया है, एक परात ले ली है और दो ग्लास पानी रख दिया है, परात में ऑयल लगा दिया है इस तरह से। और देखिए ग्रीस कर देंगे, लेकिन जाइएगा नहीं क्योंकि लास्ट में जो रेसिपी है आप लोगों के लिए बहुत बहुत बेस्ट है। अगर बच्चों को आप बना करके देंगे ना वो रेसिपी तो बच्चे आपकी बहुत तारीफ करने वाले हैं। तो देखिए इस तरह से लोई बना ली है और छोटा सा होल कर दिया है लोई के अंदर इस तरह से करते हुए, ये देख सकते हैं इस तरह से लिया और इसके अंदर थोड़ा सा उंगली से, ये देखिए उंगली से अंगूठे से इस तरह से होल कर दिया जिससे कि ये पकने में थोड़ा सा सरल रहे। और जिधर से होल किया था बस उस उधर साइड में ही हमने तली पर रखा हुआ है। और ये देखिए स्टैंड लगा देंगे या फिर आप लगा देंगे इस तरह से, इसी तरह से रख देंगे या फिर आप रख देंगे इसके अंदर स्टैंड भी नहीं है, बाउल भी नहीं है इस तरह से, तो स्पून लगा देंगे। मगर हम क्या करेंगे, हमारे पास ये है जाली तो इसमें पानी ऊपर नहीं आएगा, तो हम इसी तरह से रख देंगे। इस तरह से देखिए ढक दिया है अच्छे से। अब इसे हम पका लेंगे भाप में लगभग पाँच से दस मिनट, ठीक है, पका लेंगे। बीच बीच में खोलकर एक बार देख लेंगे कि आपके ये पके हैं या नहीं। तो देखिए कलर देख सकती हैं आप, अच्छे से चेंज हो गया कलर, तो उसका मतलब हमारे स्टीम से बहुत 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 अच्छे से पक गया है। तो इनको निकाल कर बाहर रख देंगे इस तरह से, ये देखिए बाहर रख देंगे इस तरह से, और ये आसानी से ठंडे हो जाएँगे और ये हमारे खाने के लिए तैयार है। देखिए ठंडे हो चुके हैं और ये खाने के लिए तैयार है हमारे नाश्ता, यम्मी टेस्टी डिलीशियस नाश्ता। और आपके पास कोई ज़रूरी नहीं जो हमने सब्जियां बताई हैं वही आप लें, आप इसमें कोई भी सब्जियां ले सकते हैं, चाहे वो पत्ता गोभी हो या फिर कोई और चीज़ें हों, तो आप आसानी से ले सकते हैं। तो ये बन करके तैयार हो गए हमारे यम्मी टेस्टी बिना आ, बिना ऑयल के नाश्ता, यानी बिना ऑयल का नाश्ता। आगे देखिए। तो चलिए, अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो हमारी लाइक करिएगा और सब्सक्राइब करिएगा। सॉफ्ट आप देख सकते हैं कि कितना सारा है, बहुत हेल्दी, बहुत टेस्टी नाश्ता है। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं कि नेक्स्ट नाश्ता हम आप लोगों के लिए क्या लेकर आए। तो उसके लिए ले लिया हमने ये देखिए मैदा, इसमें डाल देंगे मोयन। मोयन के लिए डाल देंगे थोड़ा सा ऑयल, ज़्यादा नहीं, दो से तीन स्पून डालना है, बहुत ज़्यादा नहीं ऑयल डालना है। अब इसे अच्छे से मसल मसल कर ऑयल को मिक्स कर लेंगे अपने मैदे में। नमक डाल देंगे आप देखिए थोड़ा सा, और उसके अंदर इस तरह से करते हुए हम अच्छे से मिक्स करेंगे। ये देखिए इस तरह से। तो इस तरह से मिक्स करने पे क्या होगा, मोयन अच्छे से बन जाएगा। अब देखिए मोयन का, मोयन की पहचान ये है कि इस तरह से बना करके देखिए मुट्ठी में, अगर आपकी बॉल जैसी बन रही है तो आप समझ लें कि आपका मोयन अच्छे से है। अब जीरा ले लिए, सॉरी अजवाइन ले लिया है, अजवाइन की जगह पर जीरा भी ले सकती हैं। हमने अजवाइन लिया हुआ है। अब इसको हम डो लगा कर रख लेंगे। तो सॉफ्ट डो लगाना है, बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं लगाना है। सॉफ्ट डो लगा करके तैयार कर लेना है इस तरह से देखिए, और इसे बाउल से ढक कर रख देना है जिससे कि ये अच्छे से सेट हो जाए और ये सूखे भी नहीं। चलिए इसके लिए बना लेते हैं स्टफिंग। तो उसके लिए हमने डाल दिया मस्टर्ड ऑयल और डाल दिया जीरा, हल्दी, हींग और नमक, और अब डाल देंगे हम इसमें मटर। तो आपके पास इस समय पर अगर फिरोजन मटर हो तो वो ले सकती हैं, हरी तो होगी नहीं तो फिरोजन मटर आप ले सकती हैं इस तरह से। तो आप इसमें डाल देंगे नमक थोड़ा सा। अब ये देखिए इस तरह से हम पका लेंगे। देखिए हमने चाट मसाला भी डाला था। जो बॉयल करके आलू रखे थे चार से पाँच, वो हम इसमें फोड़ कर डाल देंगे। तो अच्छे से आप रफली ही फोड़ लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए आलू आलू के हिसाब से नमक डाल देंगे, क्योंकि पहले हमने थोड़ा नमक डाला था जो हमारे मटर थे उसके हिसाब से, और हमने आलू के हिसाब से डाल दिया। अब इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। चाट मसाला लास्ट में डालना है, अमचूर पाउडर डाल देना है और डाल देना है ये गरम मसाला। ये देख सकते हैं इस तरह से। और अब क्या है, इसे हम फोड़ेंगे तो एक ले लेंगे पोटैटो मैसर और अच्छे से इसको फोड़ लेंगे। देखिए अगर थोड़ा बहुत गांठें रह भी जाती हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब इसमें हरा धनिया डाल देंगे और ये देखिए स्टफिंग तैयार है हमारी। डो ले लेंगे, डो को मसल लेंगे थोड़ा सा। अब इसमें हम लोइयाँ कट करके रखेंगे इस तरह से। ये देखिए गाइस, ये जो नाश्ता है ना, इसके आगे आप समोसे भूल जाएंगे। खाना इतना टेस्टी, इतना यमी बनता है। और सबसे अच्छी बात है ये इसमें आप अपने हिसाब से मसाले ऐड कर सकती हैं, कोई ज़रूरी नहीं है जो मसाले हमने बताए बस वही आप ऐड करें। आप अपने हिसाब से कोई भी मसाले ऐड करके तैयार कर सकती हैं। तो ये देखिए इस तरह से लोई बना लेंगे हम। ये देखिए नींबू के साइज़ की एक एक लोई कट कर ली है इस तरह से, सारी बराबर सेम साइज़ की। ये देखिए तो इनको हम बराबर कर लेंगे। अब एक चीज़ और ध्यान में रखना है कि लोइयों को खुला नहीं रखना है, इनको ढक कर रखना है जिससे कि इनमें पपड़ी ना पड़े और ये सूखे नहीं। तो ये देखिए एक और एक लोई ले लेंगे हाथ और उंगली उंगली और अंगूठे की सहायता से इस तरह से हम क्या करेंगे, बढ़ा लेंगे थोड़ा सा।
और अब इसमें रख देंगे अपनी स्टफिंग। तो एक बार में जितनी स्टफिंग आ जाए बस उतनी भरें, ओवर ना भरें, वरना ये लोई आपकी फट सकती है। तो देखिए बिल्कुल झंझट नहीं है। अब इस तरह से हम बेल, इस तरह से हम फोल्ड करेंगे अच्छे से और उसके बाद करना क्या है, ये देख सकती हैं। इस तरह से करते हुए देखिए ये हमारी गोल तैयार हो गई है मिनी कचौड़ी, जो कि बहुत टेस्टी, बहुत यमी लगेगी खाने में। ये देखिए इस तरह से। तो गाइस इसको आप अगर आप फ्रिज में रखती हैं ना तो दो से तीन दिन चला सकती हैं, बिल्कुल अच्छी रहेंगी, ख़राब नहीं होंगी। और ठंडियों में ही बनाती हैं तो बहुत टेस्टी है। ठंडियों में आप दो से तीन दिन बाहर ही रख कर खा सकती हैं। और ये कचौड़ी बच्चों को बहुत पसंद आएगी। इसके आगे बच्चे आपके समोसे नहीं मांगेंगे, बाहर के मार्केट के समोसे इतना टेस्टी है, इतना यम्मी लगता है। तो इसी तरह से बना कर रख लेते हैं। देखिए एक चीज़ और, इनको भी बना बना करके ढकते ही जाना है, खुला नहीं रखना है, वरना ये सूख जाएँगी। तो ये फिर जब आप सूखी हुई को आप ऑयल में फ्राई करेंगे तो वो फट जाएँगी, ऑयल पी जाएँगी। तो देखिए ऑयल रख दिया है। गाइस इस समय बरसात का टाइम है तो कढ़ाई हमारी थोड़ी सी गंदी है, क्योंकि मांज कर रखो तुरंत तो उसमें जंग आ जाती है, जंगा तो इस वजह से थोड़ी सी गंदी है कढ़ाई। तो देखिए ऑयल में हमने थोड़ा सा डो डालकर देख लिया था, ऑयल हमारा हो चुका था अच्छे से। तो अब इनको हिलाना नहीं है ज़्यादा, टच नहीं करना है, बस हल्के हाथों से इस पर ऑयल डालना है। और जब एक से दो मिनट हो जाए तब इसे आप इस तरह से टच कर दें तो देख सकते हैं। फ्लेम हमेशा धीमी ही रखें इस टाइप की कचौड़ियाँ या कुछ सेकने के लिए। तो ये देखिए इस तरह से, ये देखिए गाइस इस तरह से सिक करके तैयार हो जाएँगी हमारी धीरे धीरे धीमी आंच पर। ये देखिए इस तरह से, तो देख सकते हैं गाइस अच्छे से। देखिए गाइस थोड़ी सी ज़्यादा खरी हो गई थी, क्यों? क्योंकि थोड़ा सा भूल गए थे चलाना इस तरह से। तो देखिए बन करके तैयार हो गई हमारी यम्मी टेस्टी मिनी कचौड़ी, जो कि बहुत टेस्टी है और बहुत खस्ता है। तो इसी तरह से हम सारी कचौड़ियाँ धीमी फ्लेम पर सेक कर तैयार कर लेंगे। तो देखिए सारी तैयार हो गई हैं सेक कर। और ये कचौड़ी आपकी बढ़िया एकदम यम्मी चाय के साथ, बच्चे तो बिल्कुल छोड़ेंगे नहीं एक भी कचौड़ी, बहुत अच्छे से बहुत प्रेम से खाएँगे। तो ये बन करके तैयार हो गई हमारी खस्ता खस्ता सी कचौड़ी। तो देखिए कट करके दिखा रहे हैं आपको, और इसकी स्टफिंग देख सकते हैं, सब तरफ से बहुत अच्छी, बहुत टेस्टी है और बहुत डिलीशियस। तो चलिए नेक्स्ट, अगर ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा। नेक्स्ट ट्रिक देख लेते हैं, नेक्स्ट रेसिपी क्या लेके आए हैं जो कि बच्चों की फेवरेट हो जाएगी। देखिए बच्चों बच्चों को ज़्यादातर बच्चों को मीठा बहुत पसंद आता है। तो क्या करना है, हमें ले लेना है जैगरी यानी गुड़। ये सेहत के लिए भी बहुत अच्छा होता है, तो इसको छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ लेना है। और आप क्या करना है, देखिए दूसरी जो चीज़ थी वो भी आप देखिएगा अभी क्या बताएँगे क्या है उसमें। तो देखिए पहले तो हमने जैगरी ले लिया, जैगरी को तोड़ लिया है, इसमें डाल देंगे पानी, हाफ बाउल के करीब पानी डाल देंगे और इसे मेल्ट कर लेंगे एक तरह से। ये देखिए गर्म करके मेल्ट करना है, ये देखिए इस तरह से। तो मेल्ट करने से, गर्म करके मेल्ट करेंगे ना तो जल्दी से गुड़ मेल्ट हो जाएगा। तो अब मेल्ट होने के बाद में इसे छान लेंगे, क्योंकि छानने से गुड़ की जितनी भी इम्प्योरिटी है वो निकल जाएगी। आपको गुड़ खूब कुछ काला लग रहा होगा तो ये देसी गुड़ है, ठीक। गुड़ भी कई प्रकार के आते हैं, तो ये देसी गुड़ है, इसको हमने घोल लिया। अब ये ले लेंगे मिक्सर और उसमें डाल देंगे आटा। तो एक बाउल आटा ले लिया है, अब इसे हम डाल देंगे और अच्छे से घोल लेंगे, यानी एक घोल बना लेंगे।
ये देखिए, पतला डो बनकर के तैयार हो गया। आप देख सकते हैं पतली सी लेयर बन बन रही है तो ये डाल दिया हमने नारियल और इलायची पाउडर भी डाल दिया है, नारियल भी डाल दिया है। तो ये बहुत टेस्टी, बहुत यम्मी लगता है। इसकी देखिए, जो कूट कर रखी थी उसकी छिलके हटा देना है और खाली इलायची इलायची के पाउडर को डाल लेना है। ताज़ा इलायची पाउडर कूट करके डालिएगा जिससे कि बहुत टेस्टी, यम्मी बनता है। तो देखिए, नारियल हमने डाल दिया है, ग्रेट किया हुआ। तो नारियल डालने से क्या होगा ना, थोड़ा सा थिकनेस हो, में थिकनेस हो जाएगा। क्यों? क्योंकि नारियल हमने इसमें ऐड किया है। और अब इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड करेंगे आगे, पहले मिक्स कर लेंगे अच्छे से। ये देखिए, तो इसमें थोड़ा सा देखिए थिकनेस तो आ गई है, तो इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे। बहुत ज़्यादा ऐड नहीं करना है, बिल्कुल थोड़ा सा। ये देखिए, हाफ लेडल भर के डाल दिया है, ज़्यादा नहीं डाला है। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, इस तरह से करते हुए। और अब क्या करना है आगे, चलिए दिखाते हैं। अभी लास्ट तक बने रहेगा, बहुत अच्छा है। अभी ये कुछ भी नहीं है, आगे देखिएगा। तो ये देखिए, अपना तवा ले लिया है, नॉन स्टिक पैन है, तो आप नॉन स्टिक ले सकते हैं। तो इस पर घी डाल देंगे थोड़ा सा, हल्का सा, इस तरह से फैला देंगे अच्छे से। ये देखिए, और अब हम क्या करेंगे, अपना जो बैटर बना कर रखा था, आटा, गुड़ और नारियल का, तो इस तरह से फैला देंगे। इसमें आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना होगा, हल्का सा ये एक तरह से देख सकते हैं आप, इसे मीठा चीला भी बोल सकते हैं, मीठा डोसा भी बोल सकते हैं, मगर क्रिस्पी नहीं होगा ये डोसा की तरह। तो ये देख सकते हैं, अभी लास्ट तक बने रहिएगा, इसको हम सेक कर तैयार करेंगे, फिर दिखाएंगे। तो ये देखिए ड्राई हो गया है बिल्कुल। तो अब हम क्या करेंगे, इसको ऊपर भी डाल देंगे। देखिए एक बात और, ढककर पकाना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि एक टाइम पर दोनों काम हो जाते हैं। तल नीचे से आपका सिकेगा चीला, नीचे से सिकेगा और ऊपर से भाप में पक जाएगा, जिसकी वजह से ऊपर भी ड्राई हो जाएगा। तो ये देख सकते हैं, इसको अब हम उलट पलट कर सेक लेंगे। ये देखिए इस तरह से, तो इस तरह से करते हुए उलट पलट कर हमें सेकना है अच्छे से। ये देखिए इस तरह से, तो बहुत टेस्टी, बहुत यम्मी और सॉफ्ट तो इतना है कि आपके मुंह में आप रखेंगे और ये गायब हो जाएगा। तो देखिए इसको हम इस तरह से स्ट्रेनर पर निकाल लेंगे। क्यों? क्योंकि जिससे कि ये सौगी सा ना हो जाए, इसलिए। तो इसी तरह से सारे बना करके हम तैयार करेंगे। ये देखिए इस तरह से, और इसको बिल्कुल भी आपको सेप देने की जरूरत नहीं है, इतना पतला होता है कि चीला अपने आप ही सेफ ले लेता है। ये देखिए इस तरह से। तो ये देखिए अब इस पर भी सेम प्रोसेस की थोड़ा सा डाल देना है, उसके बाद में घी डाल देना और अच्छे से पकने देना है। बढ़िया सा क्रिस्पी नहीं होगा मगर पक, पकने दीजिएगा। तो ये देखिए दो मिनट लगेगा पकने में, जैसे चीले का लगता है। तो देखिए ऊपर से ड्राई हो गया है। अब हम क्या करेंगे, इसमें घी डाल देंगे। जितने होल्स है ना इसके माध्यम से घी अंदर चला जाएगा और ये अच्छे से चीला अंदर तक कुक हो जाएगा। तो ये देखिए इस तरह से हम अच्छे से उलटते पलटते सेक लेंगे।
ये देख सकते हैं गाइस, हमारे घर में तो बच्चों को बहुत पसंद आया था और आप लोग एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा इन नाश्तों को। अगर बच्चों को पसंद आता है तो प्लीज़ हमें बताइएगा ज़रूर कमेंट करके। तो देखिए ये दूसरा चीला बन करके तैयार हो गया है। तो चलिए इसी तरह से हम बनाएंगे सारे चीलों को। उसके बाद देखते हैं कि आगे हमें क्या करना है। तो सेम प्रोसेस करना है, कोई भी झंझट नहीं है। देखिए दो से तीन बार हमने बता दिया है जिससे कि आपको कोई कंफ्यूजन ना हो। तो ये देखिए सारे बन करके तैयार हो गए चीले। तो अब हमें इसे डेकोरेट कैसे करना है जिससे कि बच्चे थोड़ा सा और अच्छे से खाएं। देखिए शायद ही कोई ऐसा बच्चा हो जिसको चॉकलेट ना पसंद हो या चॉकलेट सिरप ना पसंद हो। तो बस पराठों पर लगाइए चॉकलेट सिरप और इसे आप बच्चों को दीजिए एंजॉय करने के लिए। इस तरह से रोल बना करके बच्चों के चाहे टिफिन में रखिए चाहे जैसे रखिए दीजिए, बच्चों को बहुत पसंद आने वाला है। तो लाइक करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट वीडियो के साथ।